Welcome to my channel SK knowledge class. आज की इस वीडियो में आपको गुणनखंड बताऊंगा, बिल्कुल बेसिक तरीका से सिखाऊंगा। अगर गुणनखंड सीखना है तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। समीकरण दिया रहेगा आपको, जैसे समीकरण है आठ एक्स स्क्वायर माइनस बाईस एक्स माइनस इक्कीस बराबर जीरो। ठीक, अब इसको क्या करना है, गुणनखंड करने के लिए हमें पहले शुरू वाला और लास्ट वाला को गुना करना है रफ में। ठीक ना, कितना दिया है आठ एक्स स्क्वायर गुना माइनस इक्कीस, शुरू वाला को और लास्ट वाला को गुना करना है। कितना हो जाएगा आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, माइनस माइनस एक सौ अड़सठ एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर। ये जो निकला दोस्तों माइनस एक सौ अड़सठ एक्स स्क्वायर। अब इसको जो है इस प्रकार गुणनखंड करना है आ, कि यहाँ माइनस प्लस करके बाईस एक्स पुर जाए, ठीक, और गुना करने पर एक सौ अड़सठ भी पुर जाए। ठीक ना, ये जो बीच में है इसको ध्यानपूर्वक आपको तोड़ना है। ये रफ किए हैं आपको माइंड में रखने के लिए, आपको रफ कर लेना है। ठीक ना, मैं ट्रिक बता रहा हूँ। अब देखिए इसको लिखेंगे आठ आठ एक्स स्क्वायर। अब माइनस बाईस को तोड़ना है, बीच वाला को इस प्रकार तोड़ना है कि माइनस प्लस करके माइनस बाईस एक्स पुर जाए और गुना करके एक सौ अड़सठ पुर जाए, तब आपका गुणनखंड सही होगा। तो क्या करेंगे, एक सौ अड़सठ को हम लोग गुणनखंड करेंगे पहले, ठीक ना। दो से तोड़ेंगे, आठ दूनी सोलह, फिर चार दूनी आठ, फिर दो से तोड़ेंगे, चार दूनी आठ, दो दूनी चार, तीन, आ, दो से तोड़ेंगे, दो दूनी चार, दो एका दो, तीन सते इक्कीस। ठीक ना, रफ करना है, ट्रिक है। ठीक, अब क्या करेंगे, हमें माइनस बाईस पुराना है ना, तो ये तो इसी का गुणनखंड है जो गुना किए हैं। अब देखिए सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, ठीक, बचा किया दो तिया छः, माइनस छः कर देंगे। अट्ठाईस में से छः घटाएंगे तो कितना आया, बाईस आएगा ना। अट्ठाईस में से छः घटाएंगे तो बाईस बच जाएगा, लेकिन ऐसे में जो है प्लस बाईस बच जाएगा, लेकिन हमें माइनस बाईस पुराना है ना, तो हम क्या करेंगे, अट्ठाईस में माइनस लगा देंगे, इसमें प्लस लगा देंगे। अब कम में से ज़्यादा घटेगा तो माइनस बाईस बच जाएगा। अब ये दोनों को अगर गुना करेंगे तो एक सौ अड़सठ भी पुर जाएगा। ठीक है ना, इसी प्रकार आपको दो अंक को चुनना है, इसको दो अंक में लिखना होता है। ठीक है ना, तो क्या करेंगे, बाईस एक्स को क्या लिखेंगे, माइनस माइनस अट्ठाईस एक्स प्लस प्लस छः, फिर ये उतार देंगे, माइनस इक्कीस बराबर जीरो। याद रखिएगा सिर्फ बीच वाला को दो आ, दो, आ, दो, दो भागों में बांट के लिखते हैं। ठीक ना, जैसे अट्ठाईस एक्स है प्लस यहाँ एक्स लगेगा, ठीक ना, क्योंकि अब देखिए छः में से अट्ठाईस घटेगा बाईस भी हो जाएगा, ये दोनों को यहाँ गुना करेंगे तो इतना पुर जाएगा। ठीक ना, चलिए अब क्या करना है, ई दोनों और ई दोनों में कॉमन लेना है, ठीक ना, कॉमन लेना है। कॉमन वह चीज़ लेते हैं जो दोनों में मिलता है। तो हम लोग क्या करेंगे, आपको हम विस्तार से समझाने के लिए, आठ है तो इसको क्या लिख सकते हैं, दो दूनी चार, चार दूनी आठ लिख सकते हैं। और एक्स स्क्वायर को लिख सकते हैं गुना एक्स गुना एक्स, ठीक ना। अब एक्स स्क्वायर हो जाएगा, दो बार गुना किए तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। माइनस अट्ठाईस को क्या लिख सकते हैं, दो दूनी चार, चार सत्ते अट्ठाईस, एक्स है तो एक्स लगा देंगे गुना में, ठीक ना। उसके बाद प्लस छः, छः को लिख सकते हैं दो गुना तीन गुना एक्स है तो एक्स माइनस इक्कीस को लिख सकते हैं तीन सत्ते इक्कीस बराबर जीरो, ठीक है ना। अब देखिए, अब अब जो है आपको कॉमन लेने में सही रहेगा, ठीक, कॉमन लेने में आपको सही रहेगा। तो देखना है कि दोनों में क्या मिल रहा है, यहाँ दो गो दो, यहाँ दो गो दो मिल रहा है, तो दो दो गो दो निकाल लेंगे। और यहाँ एगो एक्स, यहाँ एगो एक्स, दोनों मिल रहा है, एगो एक्स भी निकाल लेंगे। बचेगा क्या, ई दो और ई एक्स बचेगा, माइनस एक दो गो दो भी निकल गया, एक्स भी निकल गया, बचा सात, ठीक। अब फिर ये दोनों में देखिए क्या कॉमन आ रहा है, तो प्लस है तो प्लस देंगे, यहाँ तीन मिल रहा है दोनों जगह, तीन लिख लेंगे, ठीक। बचा यहाँ क्या दो ब्रैकेट में और एक्स भी बचा है, आ, तीन तो निकल गया, क्या बचा सिर्फ माइनस सात बराबर जीरो, ठीक। अब ये देखिए दो दूनी चार एक्स हो गया, चार एक्स एगो बाहर वाला लिखेंगे, ये आपका बाहर वाला हुआ, ये अंदर वाला, और ये अंदर ब्रैकेट में जो है ये दोनों सेम आना चाहिए आपका। देखिए टू एक्स माइनस सात, टू एक्स माइनस सात है ना, यानी कि गुणनखंड सही है, ठीक। आपका सेम आएगा तो समझ लीजिए गुणनखंड सही है, अगर सेम नहीं आ रहा है तो गुणनखंड गलत है। तो ये हो जाएगा दो दूनी चार एक्स और प्लस तीन, बाहर वाला लिख लिए, और ये दोनों कोष्ठ में सेम है तो एगो लिख लेना है टू एक्स माइनस सात अब बराबर जीरो, ठीक। अब लिखेंगे चार एक्स, चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो, इतना बराबर भी जीरो है और इतना बराबर भी जीरो है, तो चार एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये प्लस है तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, माइनस तीन। याद रखिएगा आप बराबर के ई बगल जो प्लस है तो उधर माइनस होगा, अगर इधर माइनस है तो उधर प्लस होगा, इधर गुना में है तो उधर भगा में होगा। जब x बराबर निकालेंगे तो ये हो जाएगा माइनस तीन बटे में ये चार आ जाएगा, क्योंकि गुना में है तो इधर भगा में आ जाएगा। उसके बाद फिर इतना बराबर जीरो रखेंगे, टू एक्स माइनस सात बराबर जीरो, टू एक्स बराबर हो जाएगा माइनस है तो उधर जाएगा तो प्लस सात, और एक्स बराबर आपका हो जाएगा सात बटे दो। ठीक, x का मान क्या निकल गया आपका माइनस तीन बटे चार कोमा सात बटे दो, ये आपका आंसर निकल गया। तो इस प्रकार आपको गुणनखंड करना है, ठीक है ना। जैसे हम बताएं आपको कि पहले क्या करना है, शुरू वाला को और लास्ट वाला को गुना कर लेना है रफ में, उस, उसको है, फिर उसको जो है आपको अभाज्य गुणनखंड कर लेना है, ठीक। इससे क्या होता है, दो संख्या आसानी से आपको मिल जाएगा बीच वाला को तोड़ने के लिए, ठीक है ना।